वेलकम टू एग्री सिक्षा, एग्री सिक्षा के यूटुब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो आईजी की वी रैपूर है उसके अंदरगत दो और निव पाठ्ठेकरम मतलब की बहुत वर्सों से पिछले साल एक नया पाठ्ठेकरम फूट टेकनोलाजी और जो बीटेक एग्रिकल्चर है वो कई वर्सों से संचालित हो रही है तो इन जो पाठ्ठेकरम है उनमें आपको एडमिसन लेने के लिए कितना कट आफ जा सकता है आपको हमने पिछले भी वीडियो में बीची एग्रिकल्चर से रिलेटेड कट आफ बताय थी इस वीडियो में हम जो बीटेक एग्रिकल्चर इंजिनियरिंग और फूट टेकनो होते हैं वही इस पाठ्ठेकरम में इडमिसन ले सकते हैं तो कट आफ कितना रहेगा एक्जाम अंकम उक्जाम हौड था तो कट आफ क्या होता है कि एक्जाम कम हो जाता जैसे cgp at में हुवा था अगर इक्जाम इस रहता हो थो से हो निरा रहता है वह दर नहें और कि ए te को स्टार्ट करते हैं आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा हुआ कि हम लोगों ने जो जनर्राल ओबीसी एस्टेसी और जो इस पाउट राउंड यहां नीचे में इस पाउट राउंड दिया है उसको आपको प्रिवियस के काट आफ है मतलब कि पिछले साल क्या काट उसको निकाला गया है मतलब जो इस एर में किस प्रकार से जा सकता है तो जो हमीशा का जो आप लोग को पता भी होगा कि जर्राल वालों लोग को बहुत दिक मेहनत करना पड़ता है तो जर्राल का कट आफ यह बीटेक एगरिकल्चर इंजिनियरिंग का कट आफ है ठीक है य यहां का जो कॉंपेटिशन है बहुत ज्यादा रहता है यहां इस्टुडेन बहुत ज्यादा पढ़ना पसंद करती है यहां के जिव बूलें कि सभी प्रकार के प्रेक्टिकल लैब बहुत अच्छे से है ऐसे टापका बोला जाता है और जो बी आरे से में यह मुंगेली मे एक्जाम कंडक्टर कराती है उसके थूरू मैंट्स के इस टुडेंट रहते हैं वह इन कॉलेजों में प्रवेस करते हैं तो जब्टी के रहता है वह हनडरेंड और फिमेल कर रहता है है मतलब कि गिच जैसे कि आपका रहेंक 1000 है तो बीच में जितने भी स्टुडेंट हो सक है कि यह सभी लोग इंजीनियरिंग में एडमिसन ले लिए या कई स्टुडेंट ऐसे भी होते हैं जिलोग बीटेक में बीटेक में एडमिसन लेने वालों की जन सेंख्या बहुत तमी होती है लेकिन क्यों कर नहीं करेंगे जो झैटे हैं गवर्यॉस्ट की थो लिंटेड है अब स्ट की होने कारीब करिब टू चार सवसे च्हक्ष्ष्षों तक चला जाता है मैं फरी चार शव ज्यादेग और ला ली से है और आगे पीचह रहाता है जो में या उन या और हो जाता है आगे से हो सकता है इस May पीश के ले करके कि मिलन्य सकता है कि तीन आप गोहरेकर ऑलोट ग। बेरां के है इस अजार रहता है वह प्री इंजीनियरिंग टे δ variety श्रम अपको डिवाइड रहता ये इसमें सीड भी बहुत कम है लिमिटेट सीड है इसकी इसमें कॉंपिटिशन भी बहुत कम हो जाता है तो अगर भात करें कि जो फूट टेकनोलाजी है इसके लिए बीटेक फुट टेक्नोलवजी यह जो इस्टुडेंट रहते हैं मतलब केंडिडेट जो एडमिसान लेते हैं इसमें अक्सर करके जो फॉर्म जाता है न वो हजार फॉर्म ही फील अप होता है मतलब की बीटेक के लिए हजार फॉर्म ही प्छले साल भी ऐसा हुआ था यह रैंक है आपका जो पी इट के बारे बता रहें हुआ आपका जित्ते भी हम आपके मांक साय लाते हैं रीक है लिख रहूं यहां प्री इंजिनियरिंग्टेस्ट के रैंक के हिसा आठेया है चिसमें आप लोग बोल सकते हैं कि सभी तो इतने रैंक में हो जाता है क्योंकि ये चो पाठ्थे करम है इसमें एडमिसन लेने माले बहुत कम भी रहते हैं ज्यादा भी हो चकते हैं वो डिपेंड करता है तो आपको वीडियो कैसा लगा यदि डॉप्ड है तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक सियर करें थेंक यू